असलाम लेकुम मेरा नाम दिलावर है और आज मैं आपके रीविव के लिए लेकिया है और अपने ब्लावोटेक चैनल के उपर डॉलन्स का 391 एक कुकिंग स्रीप मॉडल है तो आईए चलते हैं इसके रीविव के दरफ आई जैसे कि मॉडल आपके सामने इस वकर स्क्रीन के उपर है इसका मॉडल है डॉलन्स का डी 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 नाइटी वन एच्जेट पी और एच्जान सीरिस के अंदर है यह इसके इलावा इसकी जो कपैस्टी है वो ट्वंटी सेवन सौरी 23 लीटर सी कपैस्टी है और यह आप इसका देख रहे हैं सारा इसका कंट्रोल पैनल है सब सीव पर इसका माइक्रोबस के लिए फिर शीड़ कॉंबिनेशन है ठीक है इसी तरह से नीचे माग दूमाद में फीचर से वारे मापको गाइड करता हूं और इसमें आप देखें घृ कॉंबिनेशन का जो फूंक पर नहीं दोनों चीजें माइक्रोवड ओवन और गिल दोनों एक साथ चलेंगे के और इसके बाद आप इसको आप पिर इस बटन से जू है कंफिर्म कर सकते है ग्रीλλ कॉंब्बनेशन को समय करने से स्लेख करने से центр और इसके बाद आप इसकнов passed कुकिंग के लिए आपको इस्तावाल करने के लिए आप माइक्रोवेव ओवन को प्रेस करेंगे सबसे उपर दिये के बटन को उसके बाद आपने अपने पी हंड़र आएगा इस पर लिखावा यानि कि इसका पावर लेवल है हेटिंग का नीचे अरवर को प्रेस करेंगे तो कि कंफर्म किया हमने तो बारा माइक्रोवावन को प्रेस करने के बाद तो ये टाइम आगे 95 95 जो है इसका मैक्सिमम कुकिंग टाइम है कि 95 पिनट से का आप इसमें चीज़े जो कुक कर सकते हैं और अपनी मरजी से आप टाइम जो है वो 90 कर लिया 85 80 70 75 उसके बाद सिंपल को नीचे दियेगा बटन कंफर्म को प्रेस करना है और यह स्टार्ट हो जाए ठीक है और मैं इसको क्लियर करता हूं और यह बटन जो आप इसको आरो की तरफ दुबाएंगे यह इसके बिलिटन रेस्पीज है आप कोई पास जो इसकी रेस्पीबुक दी गई है उसमें सार रिव्यू डॉलन्स के 391 मॉडल के रिगार्डिंग तो उमीद है कि आपको जुरूर पसंद आया होगा हमारी नहीं आने वाली वीडियो के लिए काइंड़ी आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेर करें और मिलते हैं बहुत जल्द हमारी नई वीडियो म अलाफेश